जैहिंद पर दोस्तों आप सभी का माई चैनल में हार्दिक स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे हिमाच्यबदाई जेविटी टेट दो या तेईस के बारे में तो मैं आपको बता दूँ जैजो उमारा आज का सेशन है इसमें हम साइकोलेजी सर रेलेटर टोप मौस्ट वैंटी क्वश्चन को डिसकस करेंगे तो मुझे उमीद है आप इस वीडियो में शुरू से लेकर रहें तक बन रहेंगे तो चलिए प्यार दोस्तों मा सस्पति का नाम लेके इस मौश्ट इंपडे अंब बिडियो को स्टार्ट किया जाए जै मा सस्पति तो पहला क्वश्चन कौन सा है मनोबेग्यान का जैनक किसे कहा जाता है तो आपने इस क्वश्चन को माइंड में भी रखना है question number 2 की तरफ बढ़ेंगे क्या पूछी आ रहे है मनोब ग्यान की सरप्रसम प्रयोक्षाला कहां खोली गई थी क्या चीजी पूछी आ रहे है जो psychology सरलेटर पहली लेव है वो सबसे पहले कहां पे खोली गई थी right answer will be lipging दोस्तों मैं आपको बता दू जो लिपजिंग है वो जर्मनी का एक शहर है अब जो psychology की पहली लेव है किसके दवारा खोली गई थी बिलहम बुंट के दवारा तभी तो इनको father of psychology कहा जाता है और कब खोली गई थी 1879 में कब खोली गई थी एक मिनट जो psychology की first लेव है 1879 में खोली गई थी किसके दवारा खोली गई थी बिलहम बुंट के दवारा और बिलहम बुंट को इफादरव psychology कहा जाता है कहां पे खोली गई थी लिपजिंग में जो की जर्मनी का एक शहर है आगे दोस्तों question number 3 है हमारा भारत में मनोब ग्यान की पहली प्रयोक्षाला कब खोली गई थी अब बात और ये इंडिया की इंडिया में psychology की जो first lab है वो कब खोली गई थी ये question इस तरह से भी पूशे आता है भारत में जो psychology की first lab है वो कहां पे खोली गई थी तो अगर question इस तरह से होगा कब खोली गई थी तो right answer will be 1916 अगर इस तरह से पूशा जाएगा कि कहां पे खोली गई थी तो हमारा answer क्या रहेगा कलकत्ता बिशव द्याले में तो इंडिया में psychology की first lab 1916 में कलकत्ता बिशव द्याले में खोली गई थी तो मुझे उमीद है आप इन चीज़ों को भी जुरूर नोट करोगे question number 4 है हमारा मनो बिग्यान का प्रारम में क्या आर्थ था अब देखिए दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है psychology की development के बारे में question को समझने है क्या चीज़ पूशी जा रही है शुरू में जो psychology है उसकी क्या definition है जब पुराने समय में psychology का जो meaning है वो क्या माना जाता था अब देखिए दोस्तों मैं आपको बता दू सबसे पहले जो psychology का meaning है वो क्या माना जाता था आत्मा का बिग्यान दोस्तों यह बात है शुल भी श्ताबदी की जब psychology और philosophy को अलग-अलग किया गया था पहले के समय क्या होता शुल भी श्ताबदी से पहले का जो समय था उसमें psychology और जो हमारी philosophy है उन दोनों को एक ही चीज माना जाता था उसके बाद दोस्तों क्या हुआ शुल भी श्ताबदी में psychology और philosophy को अलग-अलग किया गया अब देखे तो तब psychology और philosophy तो अलग-अलग हो गई थी अब यहां पर main चीज यह भी है कि जो psychology है उसको अलग नजरिये से देखा जा रहा था तो ऐसे में रस्तु और प्लेटों के दबारा शुल भी श्ताबदी में इसे आत्मा का बिग्यान कहा जाने लगा फिर दोस्तो थोड़ी improvement हुई फिर शुल भी श्ताबदी में इसे चेतना का बिकास कहा जाने लगा जो चेतना का जो बिग्यान है वो कहा जाने लगा स्टार मी श्तापदी में इसे मन का बिग्यान कहा जाने लगा और बीस मी श्तापदी में इसे बेबहार का बिग्यान कहा जाने लगा अगर कोई हम से पुछे इसका जो current meaning है वो क्या है तो हमारा अंसर क्या होगा study or behavior तो दोस्तों देखिए जो ब्यभार का विग्यान है वो इसका current meaning है अभी के समय में psychology को study और behavior जा ब्यभार का विग्यान ही कहा जाता है तो मुझे उमीद है जो चीजे आपको समझ आ गई होगी तो जो psychology है उसका सबसे पहले बाले meaning क्या था आत्मा का विग्यान आगे दोस्तो सबसे पहले मैं इसके का पता होना चाहिए child center education क्या है अब देखिए दोस्तों बच्चे भी school जाते है और teacher भी school जाते है तो यहां पर teacher क्यों school जाते है क्योंकि दोस्तों कहीं न कहीं उनके जो सारे efforts है वो बच्चों के लिए ही होते है जो teacher है उसको अपना जो teaching method है उसी तर education अब देखें दोस्तों किसकी देन है तो मैं आपको बता दूँ शिक्षा मनों बिग्यान की अब चाहिड्स सेंटर education का एक बहुत ही मत्यपूर्ण पक्ष है हमने बच्चों को उसी तरह से पढ़ाना है जितनी बच्चे की माइंड की development है वो हो चुकी है अब देखें दोस किसरी बाले बच्चे को चोथी-5 क्लास बाले भी question कर भाएंगे तो बो चीज़ हमारी चाहिड्स सेंटर education नहीं होगी चाहिड्स सेंटर हमारा जो बच्चा है वो कौना क्लास में है सेकींड इने उस हैं अपना नहीं उसी को सैंटर में रखके यह हमने उसको education देने ही है त बच्चे को पूरी तरह से एनलाईज करते हैं कि जो बच्चा है उसका माइंड कितना है वो कौन-कौन सी चीज़ें किस-किस तरह से सीख सकता है अब आप खुद देखिए जो चीज़ें हमें जो अमारी एजुकेशनल साइकोलेजी है उसी से पता लग रही है कि जो बच्चा जो बाल के इंदरी शिक्चा है चाय सेंटर एजुकेशन है जो हमारी एजुकेशनल साइकोलेजी है उसी की देन है जो शिक्चा का मनोब गयान है उसी की देन है आगे दोस्तों क्या पुछिए रहे है किस अबस्ता को परिवर्तन का काल कहा जाता है अब देखिए दोस्तों जो हमारी development होती है उसकी अलग-अलग अबस्ताइं है इसके बारे में detail में मैं अगली वीडियो में समझाऊंगा लेकिन यहां पर क्या पुछी आ रहा है परिवर्तन का काल अब सबसे यादा जो changes है वो कौन सी अबस्ता में आते हैं तो मैं आपको बता दूँ सबसे यादा changes ह वो किशोरा बस्ता में आते हैं जो हमारा mind है उसमें भी changes आते हैं mind की development भी होती है वो हमारी physical development भी होती है तो यह जो किशोरा बस्ता है वो कब से लेकर कब की age होती है 12 से लेकर 18 साल तक तो देखे दोतों जो बच्चा है उसकी सबसे यादा development है वो कब से कब तक होती है 12 से अठारा तक उसकी उसके जो मैंड है वो भी चेंज होने लगता है उसकी जो बेंदा काल होने लगते हैं उसकी फीजिकल पसनी ग्रोथ वी नागती है उसकी पार्स ऑ बोडि यह Greetings ने लगती utilization सी 12 से लेकर 18 साल की जो अबस्ता है उसे परिवर्तन का काल कहा जाता है बंदा जो बच्चा जो है जो भी हमारा स्टूडेंट है उसका emotional वेसे यहाँ पे changes आते हैं हर एक वेसे उसके जो development है 12 से लेकर जो 18 साल की उमरे उसमें होते हैं तो यहाँ पर इसी को परिभर्तन का काल कहा जाता है क्वेश्चन नंबर सेवन इस क्या पूछेगा है मुनोभिग्यान का जनम किसके समय दर्शन शास्त्र के अंग के रूप में हुआ था अब मैंने आपको क्या पताया था पहले के समय में जो साइकोलोजी और फिलोस्पी है उनको एक ह पहले के समय में तो मुझे उम्मीद है यह चीज आपकी क्लेर हो गई हो तो अभी हम बढ़ेंगे दोस्तो हमारे नेक्स्ट कोस्चन की तरफ तो आपने कुछीजों को अच्छे से समझना है तो दोस्तों यहाँ पर मोस्ट इंप्रणन क्या पूछे रहे बहार बात का जनक क किसे कहा जाता है काफी important question है, हर बार examination में पुछे आता है, चाए बो TGT का टैटो, चाए बो JVT का टैटो, यह जो question है, हर बार पुछे आता है, जो ब्यभार बाद है, उसका फादर किसे कहा जाता है, बोट सन को, आगे दस्तो question number 9 है, क्या पुछे आ रहे, मुनों बिग्यान को बेभार का शुद बिग्यान किसे कहा था यहां पे भी क्या चीज़ आ रही है बेभार की कहने का मिनिंग यह है जो बोटसन है उन्होंने किस चीज की तरफ वल दिया उन्होंने यह कहा जो साइकोलोजी है उसका जो मेन मुद्द है वो बेभार ही है हम साइकोलोजी के साथ बंदे का जो ब्यवार है उसको नोट करेंगे फिर उसको नोट करके हम यह चीज़ देखेंगे कि उसके ब्यवार में क्या क्या कमिया है फिर उसको चेंज करने की हम ट्राई करेंगे जो हमारा बोटसन है उसका यही कहना है तो यहाँ पर बात हो रही है मनोबिग्यान को ब्यभारबाद का जनक भी इसी कहा याता है और यहां पर बात हो रहे है ब्यभार का शुद्ध बिग्यान साइकोलीजी को ब्यभार का शुद्ध बिग्यान किसने कहा था यहां पर भी आएगा बोट्सन क्वेश्चन नमबर 10 किसे बढ़ेंगे विकास की प्रब्रिति होती है धनात्मक होती है रिनात्मक होती है पोजिटिव होती नेक्टिव होती गुणात्मक होती है जा पोजिटिव हो नेक्टिव दोनों होती है अब देखिए दोस्तों जो हमारी डिवलपमेंट है ठीक है साइकोलीजी में क्या चीज कहीं आ रही है जो हमारी डिवलपमेंट है वो गुणात्मक होनी चाहिए कही ना कही वो हमारी जो गुणात्मक है वो होनी चाहिए अगर हमारा विकास है वो गुणात्मक नहीं है तो कही ना कहीं हम पीशे ही रह जाए गुणात्मक दोस्तों क्या चीज़ होती है क्वालिटी वेस डिवलपमेंट ठीक है हम देखिए अब हम ही क्या है सेकंड क्लास में पढ़ रहे हैं तो बहुत सारी ऐसी चीज़े जो कि हमें ठाल की नहीं आते जब हम ठाल में चले जाएंगे तो हम हमारे अंदर एक क्वालिटी आएगी कि हम ठाल की चीज़ों को समझ रह आता है अब देखिए दोस्तों यह जो टोली और समुह की आजूए काफी important question है कई बार यह जो question है वो examination में पूछे आता है तो दोस्तों मैं आपको बता दू राइट अंसर बिल भी बाले अबस्ता अब देखिए दोस्तों जो हमारी वाले अबस्ता रहती है वो कौन-कौन स साल की अबस्ता है तो मैं आपको बता दू बाले अबस्ता को तीन से लेकर बारा साल की जो अबस्ता है वो कहा जाता है इसमें क्या होता है जो बच्चा है टोली और समुहों में रहना शुरू हो जाता है स्कूल में जाता है वो अपना एक friend circle बना लेता है जैसे तीन students का वो साल की जो उम्र है वो बालेकाल की रहती है अब जे जो वालेकाल है इसको दो तरह से festivals स हुरू में आना शुरू हो जाता है प्र यहां पर क्या होगा दोस्तों बाले आज यह पुछ desto है लगन मारत कम सी प्याय कि प्लिय जाती है पहले किसके की बात हो रही थी जो हमारी psychology है मनों भी ग्यान की बात हो रही थी लेकिन दोक्तों अभी यहां पर educational psychology की बात हो रही है पहले किसकी बात हो रही थी अकेली psychology की लेकिन यहां पर educational psychology की बात हो रही है तो मैं आपको बता दूँ educational psychology की जो उत्पत्ती है वो 1900 से मानी जाती है हाला कि दोस्तों यह चीज clear नहीं है, ऐसा नहीं कि 1900 से ही है, लेकिन दोस्तों जहां पर भी जो चीज अब लिखी गई है, हमेशा ऐसा ही लिखा जाता है, सन 1920 से मानी जाती है, तो आपके लिए जो राइट अंसर यह रहेगा 1920, question number 13 है, छिक्षा मनों पर ग्यान के जनक माने जाते है, who is the father of educational psychology, पहले हमने क्या चीज पढ़ी, father of psychology, जो psychology है वो अपने आप में independent है, अब देखे दोस्तों जो educational psychology है, वो psychology की ही एक ब्रांच है, जब हम psychology का use educational field में करते हैं, तो वो हमारी क्या बन जाती है, educational psychology, और इसके father कि से का जाता है, इसका जनक कि से का जाता है, ठोन डाइक क तो काफी important question है, आपने mind में रखना है, who is the father of educational psychology, राइट अंसर इस ठोन डाइक, question number 14 is, विकास शुरू होता है, जो बच्चे की development है, वो कब से शुरू होती है, पूरा बाले काले अबस्ता में, मैंने आपको पहले बिताया था, जिसको कि हम प्रारंबिक बाले काले बस्ता क तो यहाँ पर राइट अंसर हैगा, प्रसा पूरा, प्रसा पूरा में delivery से पहले, जब जो बच्चा है, वो अपने माता के पेट में होता है, तो उसकी development है, वो तभी से start होती रहती है, ऐसा नहीं है कि बच्चे का जनम होता है, तभी उसकी development स्टार्ट होती है, जब किदी सी बात है, जो कि फादरव psychology है, उसने ही सबसे पहले अपने आपको मनो बिग्यानिक कहा होगा, राइट अंसर बिल भी बिलहम बूंट, जो बिलहम बूंट है, उन्हीं ने जो psychology की फ़र्स्ट लाप है वो खोली थी, उन्होंने साइकोलीजी की खोज की थी, और उन्ह को ने ही अपने आपको सबसे पहले जो मनो बिग्यानिक हो कहा था, आगे दस्तों question number 60 ने क्या पुछी आ रहे, निमिलिक्त में से मनो बिग्यान को मन का बिग्यान किस ने कहा था, right answer will be option number C क्या लिखा ये, पूमपो नोजी, ठीक है दस्तों, पूमपो नोजी ने, जो मनो ग्यान ने उसको मन का बिग्यान कहा था, question number 17 is, प्लेवे पुस्तक के रिचेता कौन है, काफी important question है, who is the writer of प्लेवे बुक, right answer will be Henry Cook, जो हमारा option number D है, वो बिलकुली सही रहेगा, question number 18 is, क्या पुछी है रहे, निमिलिक्त में से शिक्षा का केंदर बिंदू क्या है, अब दे education नहीं चली हुई है, ठीकर दोस्तों, तो यहाँ पर right answer will be बालक, question number 19 ने क्या पुछी है रहे, तो यहाँ पर राष्टे मानसिक बिकलांक संस्तान कहा पे स्थित है, right answer will be है अधराबाद, आगे दोस्तों क्या पुछी है, question number 20 में, तुम मुझे कोई बालक दे दो, और मैं उससे कुछ भी बना सकता हूँ, यह जो दाबा है वो किसका है, आप देखिए जो psychology है, उसके पेस पे जो बंदा है किस तरह की statement दे रहे, बंदा कितना confident है, क्या चीज कह रहा है, आप मुझे कोई भी एक बच्चा दे दो, मैं psychology का use करके उससे जो चाहे बना सकता हूँ, जै आरे चैनल को भी जरू सब्स्राइब करना है, और आगे की अपडेट्स के लिए आपने बेल आइकन को भी जरू दबाना है, तो रोस्तो थैंक यू, जैन जैवारत, जैम अचल